नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
गुजरात के सूरत में बुधवार 29 नवंबर को एक केमिकल फैक्ट्री के स्टोरेज टैंक में ब्लास्ट होने से आग लग गई थी। इसमें मरने वालों की संख्या अब तक सात हो गई है। हादसे के बाद सात से आठ लोग लापता थे। करीब 24 घंटे बाद घटना स्थल से सात कंकाल मिले। इसके बाद ही प्रशासन ने सात लोगों की मौत की पुष्टि की। सभी की जलने से मौत हुई। ब्लास्ट में 20 लोग घायल हैं, जिनमें आठ की हालत नाजुक है। सूरत के फायर ब्रिगेड अधिकारी बसंत पारिक के मुताबिक सचिन इंडस्ट्रियल एरिया में स्थित फैक्ट्री में देर रात करीब दो बजे एक बड़े टैंक में रखे केमिकल में रिसाव हुआ। इसके चलते विस्फोट के बाद आग लग गई। आग ने फैक्ट्री की पूरी यूनिट को अपनी चपेट में ले लिया। करीब नौ घंटे बाद आग पर काबू पाया जा रहा है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।